मुंबई में हर आदमी का एक सपना होता है उनका घर हो, और ख़ास करके जो मध्यम वर्गीय परिवार है उनके लिए बजट बहुत बड़ा होता है, या वो ऐसे लोग जो बड़ी कंपनियों में नौकरी नहीं कर पा रहे हैं उनको लिए उनके लिए बड़ी मुश्किल की बात हो जाती है कि उनका घर कैसे हो। इसके लिए स्लम्स का एक ऑप्शन लोग चुनते हैं, जिसे झोपड़पट्टी कहते हैं या चौल कहते हैं या लोड बेरिंग्स कहते हैं। इन सब की जो क्राइटेरिया है जो ये ऐसी है कि उसमें थोड़े-थोड़े पैसे दे के आप घर अपना ले लेते हैं। दस बाई बीस का रूम हो जाता है, कभी-कभी एक कभी-कभी दो। लेकिन अब उसके बाद इस, इस, इस चीज़ का फ़ायदा उठाने के बाद लोगों ने क्या किया कि जगह-जगह जो है ना, जो सरकारी ज़मीन है, आप फॉरेस्ट की ज़मीनें हैं, रिजर्व रिजर्वेशन की जगह है, ऐसी जगहों को भी लोग इंक्रोच कर ले रहे हैं और उसको बेच दे रहे हैं। तो लीगैलिटी की बात करें, अगर नियम कानून की बात, तो एक गरीब आदमी अगर घर खरीदता है तो तीन से चार लाख पाँच लाख रुपए में उसको घर मिल जाता है। लेकिन घर मिलने के बाद बाद में उसको ये पता चलता है कि ये घर जो है सरकारी ज़मीन पे है या फिर बाद में कभी तोड़ दिया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में उस गरीब का शोषण हो जाता है और बिल्डर जिसने ये गुमराह करके अपना प्रोजेक्ट बेचा होता है वो चुपचाप निकल जाता है। और ऐसे जो मामले हैं, ना सिर्फ ऐसे आ, मतलब फर्जीवाड़े के भी केसेस हैं, एक रूम दस लोगों के नाम, ये सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि चीज़ें जो हैं वो लीगल हैं, इलीगल है, इस तरीके की घटनाएं आ रही हैं प्रकाश में। तो मैं आपको बताऊं कि ये पूरे प्रकरण पे मैं इन लीगल चीज़ों में आपका मार्गदर्शन करने के लिए आ, मैं जो हूँ वो हमारे साथ यहाँ के एक विकासक हैं जो बड़े पैमाने पे लोगों के लिए घर देते आ रहे हैं, विकास करते आ रहे हैं, व्यवसाय करते आ रहे हैं, योगेश बोसमिया जी। और उनसे हम जानेंगे कि आ, सर आ, स्वागत है आपका Metro City Samachar में। मैं कह रहा हूं कि लोग घर खरीद रहे हैं, एक मध्यम वर्गीय परिवार, आप तो बिल्डर हैं, आप बिल्डिंग्स बनाते हैं, आपके प्रोजेक्ट की बजट तीस से पचास लाख साठ लाख है, बेयर मिनिमम पच्चीस से तीस लाख तो आज की डेट में नॉर्मल कॉस्ट आती है। तो वो गरीब वर्ग जो खरीद रहा है, जगह जगह लोड बेरिंग्स खरीद रहा है या चौल में जाके खरीद रहा है, वो आ, कैसे बचे या लीगल जो चीज़ें हैं उसके मालकी हक कैसे बन पाएगी उसके, या उसके बारे में थोड़ा मार्गदर्शन करिए।
एग्जैक्ट मैं तो ये बताना चाहूँगा कि पाँच लाख से पच्चीस लाख का जो पंद्रह लाख का घर बन रहा है वो हर सिटी की ज़रूरत है। क्यों हर घर में हर बिल्डिंग लोगों को रहने के लिए ऐसे छोटे छोटे घर बनाने चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट की कोई स्कीम नहीं है अफोर्डेबल लो कॉस्ट पंद्रह लाख से नीचे वाला। तो है तो लंबा है, लेकिन ये जो लोग घर खरीदते हैं वो शायद उसको नॉलेज जीरो रहता है।
बिल्कुल।
हाँ, खाली विश्वास पे खरीदते हैं, सौ रुपया स्टेम्प पेपर और प्रॉपर्टी टैक्स और लाइट बिल है और आदमी समझता है कि मालिक हो गया।
हम्म।
तो यहाँ पे तीन चीज़ क्लियर करनी है। कुछ भी खरीदो तो पहले जो ज़मीन है उसका सर्च रिपोर्ट वकील कर से निकाल लो, दस हज़ार रुपये करीब लगता है।
अच्छा।
सेकंड, म्यूनसिपालिटी ने परमिशन दिया कि नहीं, दो चीज़। तीसरा, जो ज़मीन खरीद रहा है कौन से जोन में है, वो डीपी सीट में म्यूनसिपालिटी से टाउन प्लानिंग से मिल जाता है।
तो डीपीसी चेक से पता चल जाए कि रिजर्व है कि नहीं, गार्डन का प्लॉट है कि नहीं, स्कूल का प्लॉट है कि नहीं। तीसरा, फॉरेस्ट की ज़मीन, सोल्ट पेन की ज़मीन, आजू बाजू में क्या डेवलपमेंट है, एक दिन खरीदने से पहले खुद ही एक दिन पहले सर्वे कर ले कि लोगों को पूछ ले कि यहाँ क्या है, तो उसे जेन्युइन पता चलता है कि ज़मीन में क्या प्रॉब्लम है। किसी की बातों पे आके ना खरीदे, खुद खरीदने से पहले दो दिन दो संडे छुट्टी मारे, कि ये सैटरडे संडे हॉलीडे स्पेशल जैसे डेवलपमेंट होता है, सबकी डिपार्टमेंट की छुट्टी है, वहीं पे उसी दिन काम चालू रहता है, तो उससे आपको दो बार मंडे टू फ्राइडे चेक कर लेना चाहिए कि काम चालू है या किस तरह का है।
सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन जो वर्ग है, मैं आपको बताऊं, मध्यम वर्गीय हैं, लोअर मिडिल क्लास है, जो जिनकी इनकम दिन में हज़ार पाँच सौ रुपये है, और ये क्या करते हैं कि बड़ी मुश्किल से पैसे जमा करके खरीदते हैं। और ख़रीदते किससे जानते हैं? आ, किसी एक किसी परिचित ने कहीं घर खरीद लिया, नायगांव में ले लिया, वसई विरार में ले लिया, पालघर बोईसर केलवे में ले लिया, तो दूसरा उनको लेके जाता है कि भाई मैंने यहाँ खरीदा, आप खरीद लो। आपने कहा कि लीगल चीज़ें चेक करनी चाहिए। अब ये लोग समझ नहीं पाते कि जो जगह जो ले रहे हैं चार पाँच छः लाख जो भी दे रहे हैं उसमें लीगल है कि नहीं, आपने कहा उसको चेक करवाना चाहिए। आमतौर पे लोग चेक करने वाला प्रक्रिया ही नहीं जानते या फिर करना भी नहीं चाहते, तो इसके लिए किसके पास जाना चाहिए?
एग्जैक्ट लोग को पता है, लेकिन आदमी का बजट है और आदमी की ज़रूरत है, तो आदमी आदमी सोचता है कि मैं दस हज़ार पाँच लाख खर्च कर लेगा, लेकिन दस हज़ार नहीं खर्च करता है।
जी, और दस हज़ार नहीं खर्चा करना चाहते लोग ऐसा।
जब आप सात आठ लाख की चीज़ ले रहे हो तो कम से कम तो कम से कम परिचित है, अपने अपने कास्ट में कोई ना कोई बंदा वकील रहता है, तो उसका ब्रीफ सलाह लेनी चाहिए। काफ़ी ग्रुप ऐसे भी है, सलाह मिल जाती है।
हम्म, हम्म। अच्छा, एक और चीज़ बताइए, ये आप जैसे चौल बन रही है, अब अब कहने के लिए इलीगल अनऑथराइज है, लेकिन शहर में सबसे बड़ा अगर तबका देखेंगे तो चौल ज़्यादा एरिया घेर के रखा है, मतलब लैंड जो है ना सबसे ज़्यादा ग्रैब किसने किया है? अनऑथराइज चीज़ों ने, अनऑथराइज बिल्डिंग्स ने, अनऑथराइज चौल बिल्डर्स ने सारा कब्जा किया हुआ है। इवन अब तो फॉरेस्ट पे भी कब्जा देख रहे हैं, रिजर्व लैंड्स, महसूल की ज़मीन, वो सब पे भी कब्जा हो रहा है, मशीनरी बैठी है। अब यहाँ पे सवाल खड़ा होता है कि क्या कोई लीगल रेमेडी भी है क्या ऐसे घर चौल या फिर रेरा महारेरा क्या गरीबों के लिए भी है?
लीगल कुछ नहीं है, लेकिन लोग क्या करते हैं, बन जाता है, सब कुछ हो जाता है, झोपड़े फॉरेस्ट में बन जाता है, सोल्ट पे बन जाता है, ये लोग वोट दे के फिर बाद में फाइनल हो जाता है। डायरेक्ट परमिशन तो नहीं है, लेकिन वोट दे के अपना काम हो जाता है, तो वही एक फॉर्मेलिटी प्रैक्टिकल चल रही है।
आठ आठ दस रूम बनाने के बाद महारेरा ऐसा कुछ आपने कुछ क्लॉज किया था उसमें बता
एग्जैक्ट महारेरा का नियम है, कोई भी चीज़ आप पाँच हज़ार से स्क्वायर फुट से बड़ा बनाना है तो महारेरा को अपना परमिशन लेना ज़रूरी है। कोई भी आदमी आठ फ्लैट से या आठ रूम से भी ज़्यादा बनाता है तो गवर्नमेंट का रूल्स है कि आठ रूम या पाँच हज़ार स्क्वायर फुट से बड़ा कोई भी काम, रूम आप साइज कुछ भी आप स्क्वायर फुट मिनिमम पाँच हज़ार स्क्वायर फीट से ऊपर कुछ भी काम हो रहा है कोई एक ज़मीन पे।
रूम का मतलब क्या? दस बाई बीस, दस बाई तीस, ये देखिए इसको बिल्डर्स भी सुनेंगे उसका लाभ लेंगे आप जो बता रहे हैं इसका ध्यान
नहीं, हर बिल्डर को नॉलेज मालूम है, हर लोगों को पता है।
हम्म। नहीं चौल वाले जो
वो जो जो जेन्युइन काम कर रहे हैं, जो जेन्युइन काम कर रहे हैं, जो छोटे बजट के घर बना रहे हैं, ऐसा नहीं कि सब लोग चाल वाले गलत है, हर आदमी काम कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा डिसिप्लिन और लर्निंग करके वेबसाइट पे जाके रेरा का नियम जान के परमिशन लेंगे तो उसका बिजनेस भी बढ़िया बन सकता है और पब्लिक को भी फायदा होगा। हर चीज़ में अपना अलग, जैसे पानीपुरी वाले हैं तो उसमें तो सिस्टम से अच्छे चलती है, वैसे हर छोटे छोटे लोग भी अच्छे सिस्टम से बिजनेस करें तो पब्लिक को भी भला होगा और लोगों को भी भला होगा।
तो आखिर में आप उन लोगों के लिए क्या कहेंगे जो लोग घर का सपना लेके पाले हैं? आपके भी प्रोजेक्ट्स हैं बहुत सारे लोगों के प्रोजेक्ट्स हैं लोकेशन वाइज वसई विरार में या मुंबई के कई कोने में या फिर बदलापुर या वहाँ भी। तो ऐसे लोगों को क्या कहेंगे जो घर लेकर घर का सपना पाले हैं कैसे उनको लाभ मिलेगा? कितने बजट जाना चाहिए?
हम लोग यही जो आपका बात सही है, जब मीरा में महंगा, बस बॉम्बे महंगा था तो हमें एक लाख रुपये दो लाख रुपये मीरा में घर देते थे। ये चीज़ हम पाँच छः लाख दो हज़ार के साल में, जहाँ पे एक करोड़ रुपये वहाँ पे हम दो लाख में घर देते थे।
कब की बात है सर? अच्छा।
और वही चीज़ नाई गाँव में हम लोग पाँच लाख का तीन लाख का घर दे रहे थे, आज उसका छः लाख का घर दे रहे थे।
हम्म। हम्म।
जो आज चालियों के भाव में घर दे तो लोग कोई आते नहीं थे। आज वसई विरार में हमने पाँच लाख सात लाख में घर दिया।
हम्म।
अभी ये देखते हुए हमको लग रहा है कि विरार टू दाणु, अभी मीरा टू विरार तक अंधेरी टू बांद्रा का पॉपुलेशन हो गया गाड़ियों वाले के लिए।
बिल्कुल।
अभी या हम लोग विरार टू दाणु सस्ता घर लाएंगे, ये हमारा जिस तरह से माहौल दिख रहा है कि कम बजट वाले का घर नहीं, तो हम विरार टू दाणु देखेंगे। और एक गवर्नमेंट को हम सजेशन देना चाहेंगे कि ऐसे भी लोग ज़रूरत है सस्ते घर की, ऐसे ये ज़मीन सब चली जा रही है तो सब ज़मीन कैसे भी तरीके कोई भी तरीके से जा रही है, तो गवर्नमेंट को हॉलीडे स्पेशल करके हॉलीडे स्कीम लानी चाहिए कि ये जो पाँच लाख से दस लाख का घर बन रहा है उसमें ना ऐसे भी जीएसटी नहीं मिल रहा है, ऐसे भी कोई टैक्स नहीं मिल रहा है, ना कोई स्टैम्प ड्यूटी हो रहा है, खाली सौ रुपये के स्टैम्प पेपर रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट नहीं हो रहा है, ना स्टैम्प ड्यूटी हो रही है, ना रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ना जीएसटी मिल रहा है, ना टैक्स मिल रहा है, ना एग्रीमेंट बन रहे हैं, तो ऐसे भी लॉस हो रहा है।
सरकारी सारी ज़मीन कब्जा हो
तो इससे अच्छा एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन लाए, हर स्टेशन के पास दो पाँच लाख फुट का हॉलीडे घर बने, हॉलीडे स्पेशल घर के भाई पाँच लाख से दस लाख का ही घर बने, तो ज़मीन गवर्नमेंट अपनी तरफ से फ्री दे, इधर बिल्डर अपना रिजनेबल प्रॉफिट रखे, तो हर एरिया में सस्ता घर पाँच से दस लाख का बन सकता।
हम्म। संभव है ऐसा आपको लगता है किस हिसाब
अभी भी अफोर्डेबल संभव है, लेकिन क्या है सिटी से बाहर जाता है तो आदमी, प्रधानमंत्री आवास योजना है लेकिन वो सिटी से पचास पचास किलोमीटर की दूर हो जाती है, इसलिए आदमी नहीं जाते हैं। आवास योजना है आज भी, तो उसमें थोड़ा क्राइटेरिया लाना पड़ेगा।
हम्म।
हर टाउन प्लानिंग के सिटी के अंदर एक दस परसेंट, जैसे दस करोड़ खरीदने वाले फ्लैट लेने वाले दस परसेंट है, पचास लाख से एक करोड़ खरीदने वाले चालीस परसेंट है, पचास से बीस पच्चीस लाख वाले तीस परसेंट है, अभी पंद्रह लाख वाले पच्चीस तीस परसेंट है।
बराबर।
उसका स्कीम है लेकिन एरिया लंबा जा रहा है, क्यों?
हाँ।
जमीन कॉस्ट ज़्यादा होने से पालघर दहाणु वाले जैसे जो बांद्रा काम कर रहे हैं वो पालघर दहाणु से अप डाउन नहीं कर पाएगा, जो अंधेरी काम कर रहा है वो विरार से डेली नहीं कर पाएगा।
हाँ। ट्रैवल नहीं कर पाए तीन घंटा कम से कम।
तो हर आदमी क्या सोचते हैं, मैं सिटी के पास जैसे अपनी बिल्डिंग में लोग काम करने आते जाते हैं, ऑटो रिक्शा वाले हैं, सुबह शाम अठारह घंटा काम करना है तो उसको ट्रैवलिंग लंबा पड़ता है। तो लोगों की ज़रूरियात समझ के गवर्नमेंट को कुछ अच्छा सा प्रधानमंत्री आवास योजना को सिटी से नज़दीक लाना चाहिए, जिससे सब ज़मीन भी बचे और सिटी भी अच्छे से डेवलप हुए।
जी थैंक यू आपका धन्यवाद आपका योगेश सर। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो बताया उन्होंने योगेश जी ने कि आप जब भी कोई प्रॉपर्टी खरीदें, कोई भी आप जो प्रॉपर्टी छोटी भी खरीद रहे हैं, अगर मान लीजिए आप चौल में ही रूम ले रहे हैं, किसी के माध्यम से ले रहे हैं तो ठीक है, अगर वो लीगल प्रोजेक्ट है तो आप उसमें लीगल प्रोजेक्ट मतलब चौल तो लीगल प्रोजेक्ट में नहीं आती जब तक कि आप सीसी प्लानिंग ना करें, आर्किटेक्ट से उसका स्ट्रक्चर ना बनवाएं और प्रॉपर ढंग से उसको डेवलप ना करें एज पर नॉर्म। लेकिन अगर आप फिर भी आप कहीं जा रहे हैं तो जैसे इन्होंने कहा कि दस पंद्रह हज़ार आपका पाँच लाख का सामान है, यानी आप घर खरीदने जा रहे हैं पाँच लाख का, तो उसमें आप कम से कम दस पंद्रह हज़ार रुपये और रखिए। टाइटल सर जैसे इन्होंने बताया वीडियो में, आप वो चीज़ें लीगलिटी जो है फॉलो करेंगे तो आपको समस्या होने से बच जाएगा। आपको बता दें कि वसई विरार शहर में आमतौर पे देखा गया है कि सरकारी ज़मीन हाँ बिल्डर्स जो है जो बेच रहे हैं तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, वो विरार का एरिया होने दीजिए, विरार ईस्ट का एरिया ज़्यादातर स्लम्स जो है ईस्ट में डेवलप किए जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे रिजर्व प्लॉट सरकारी और फॉरेस्ट की ज़मीनें हैं, उन पे सब सारा रूम बनाया जा रहा है, फटाफट बेचा जा रहा है। तो ऐसी ज़मीनों का कोई भविष्य नहीं होता, आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं आप समस्या में आ सकते हैं। इससे बचने के लिए आपको लीगल चीज़ें फॉलो करना चाहिए। तो ये जो हमारा ये जो उद्देश्य है ये वीडियो बनाने का और आप तक पहुंचाने का, उसका सिर्फ एक और सिर्फ कारण है कि महानगर पालिका क्षेत्र में मुंबई हो, नवी मुंबई हो, बदलापुर कल्याण हो या फिर वसई विरार हो, पालघर हो, जहां भी आप प्रोजेक्ट रूम लेने जा रहे हैं, चाहे वो लीगल हो या इलीगल हो, लेकिन आपको उस पर एक लीगल टर्म के हिसाब से लीगलिटी चेक करनी चाहिए। मतलब उसकी विश्वसनीयता कितनी सही है, आपका जो प्लॉट है वो मालिकी प्लॉट है। इसमें एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगा कि जो घरपट्टी और लाइट बिल की बात आती है, आमतौर पे लोगों में एक भ्रम है कि आपके नाम घरपट्टी हो गई, यानी प्रॉपर्टी टैक्स जो महानगर पालिका में भरते हैं वो आपके नाम का हो गया और लाइट बिल आपका हो गया तो ये आपकी प्रॉपर्टी हो गई। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये टैक्स पावती है, ओनरशिप पावती नहीं है। उसके लिए प्रॉपर तरीके से डीड बनती है, कन्वीनियंस डीड और रजिस्ट्रेशन होते हैं, उसके बाद प्रॉपर्टी आपके नाम पे ट्रांसफ़र होती है और फिर जाके आपका शेयर जनरेट होता है, तब जाके आप होल्डर होते हैं, शेयर होल्डर, यानी आप आधिकारिक तौर पे मालिक बनते हैं। तो वो चीज़ों पे ध्यान दीजिए। और घरपट्टी लाइट बिल अगर कोई कहता है कि आपके नाम का हो गया है और आप मालिक हो गए हैं, तो ये आपको सिर्फ बहकाने वाली बात है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यही बताना चाह रहे हैं कि आने वाले दिनों में जब भी आप कोई प्रॉपर्टी खरीदें तो उसकी जो कानूनी वैधता है, लीगैलिटी है, वो चीज़ें आप सर्च ज़रूर करवा लें, जिससे आपका बड़ा अमाउंट लॉस होने से बच जाएगा। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद, आभार। देखते रहिए Metro City Samachar.